हलो डियर स्टुडेंट, हाउ आ यू? तो हम लोगों ने वेस्टी अर्शास्त्र का चेप्टर नमबर थरी यानि की उभोकता संतुलन को पूरा डिटेल में हम लोगों ने पढ़ लिया तो इस चेप्टर में जितने भी important question होंगे, फिर चाहे वो लगू उत्तरिये question होंगे, अति लगू उत्तरिये होंगे, दिरिग उत्तरिये होंगे सभी टाइप के important questions को हम दे रहे हैं जो आप लोगों को exam में आप लोगों को पूछा जा चुका है बिहार बोड में भी पूछा है, जारखन बोड में भी पूछा है, यूपी बोड में भी पूछा है, और सारा का सारा important question हम आप लोगों को देने वाले हैं लेकिन इस से पहले अगर आपने इस उभोकता संतुलन वाले topic को बिल्कूली नहीं देखा, आपको नहीं पता है कि सीमानत उपयोगिता हरास नियम क्या होता है, गोसेन का नियम क्या है, उदासिंता वक्र क्या होता है, उपयोगिता क्या होता है, सीमानत उपयोगिता और प्लेलिस्ट में जाओ, उपर आई बटन में लिंक होगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ से दा करके इस चेप्टर को डिटेल में देख लेना, अब हम लोग इसके कोस्चन के उपर आते हैं, और लिखे हैं, परिक्छाओं के लिए महात्पूर पर्षन, अ मतलब क्या होता है, तो किसी भी वस्तू में अवे सकता संतुष्ट कराने का सकती उस वस्तू का उप्योगिता कहलाती है, हर वस्तू की अपनी एक उप्योगिता होती है, उनी उप्योगिता के लिए ही कोई उप्योगिता उन वस्तू का क्रे करता है, जिस वस्तू की जितनी उपयोगिता कहा जाता है सीमान्त का मतलब है एक अतिरिक्त इकाई का उभोग करना जैसे जैसे एक अतिरिक्त इकाई का उभोग किया जाता है वैसे वैसे इससे मिलने वाली सीमान्त उपयोगिता घटती जाती है सीमान्त उपयोगिता को इंगलिस में मार्जिनल यूटिलिट यानि कि MU कहा जाता है कुल उपयोगिता से आप क्या समझते हैं कुल उपयोगिता का मतलब है कि जब कोई उभोगता जितने भी इकाईयों का उभोग किया है परती इकाई जब परती इकाई उभोग को उसकी उपयोगिता से गुना कर दिया जाता है तो जिस गुननफल के पराप्ती होती है उसे ही कुल उपयोगिता यानि की Total Utility कहा जाता है हम ये भी बोल सकते हैं कि Total Utility is equal to Simension of Marginal Utility यानि की जो कुल उपयोगिता होता है वो सिमानत उपयोगिता के योग के बराबर होता है उदासिंता उवक्र क्या है उदासिंता उवक्र हम लोग पड़े जब कोई उभोगता अपनी सीमित आई से दो वस्तूओं का उभोग करता है तो जैसे जैसे एक वस्तू के उभोग को बढ़ाता है दूसरे वस्तू के उभोग में कमी आनी लगती है इसी को ही उदासिंता वस्तु से मिलने वाली उपयोगिता बराबर होती है बजट रेखा किसे कहते हैं बजट रेखा का मतलब पड़े थे कि जब कोई उभोगता सीमित आय से दो अलग-अलग परकार की वस्तुओं का उभोग कर रहा है तो उन दो वस्तुओं के उभोग पे जितना रुपया वो ख जट रेखा कहलाता है आगे समझ में इतना ही कोस्तेन हम लोगों का भेरी सोट टाइप में था ठीक है अब आगे बढ़ते हम लोग नेक्स्ट आते हैं लगू उत्तर ये कोस्त यानी थोड़ा लोंग टाइप के कोस्तेन बोल रहा है सीमानत उपयोगिता है वहम कुल उपयो में संबंद कुछ याद आया अगर आप लोग पढ़े थे अच्छा से तो बिलकुल याद हुआ होगा यह टोटल यूटिलिटी और यह मार्जिनल यूटिलिटी यह संबंद आप लोगों को पूछा इसके बाद सुमानत उपयोगिता हरास नियम का मतलब होता है घट्ती सी में पे उस उभोगता की इकाई उस वस्तू की इकाई और उससे मिलने वाली उपयोगिता दोनों एक दूसरे के बराबर होता है यानि उभोगता संतुलन की स्थिति में आने के बाद भी उभोगता उन वस्तू के उभोग की इकाईयों को नहीं रोकता है जिससे मिलने वाली सीमान तुप्योगिता का नियम या हरास सिमान सीमान तुप्योगिता नियम marginal utility इसको बोला जाता है low of dimnissing marginal utility सम सीमान तुप्योगिता हरास नियम जिसे कोस्टिन का दूसरा नियम कहा जाता है तीक है सब के बारे में हम आप लोगों को पढ़ाएं है आगे बढ़ते हैं अब हम लोगों आते हैं long type के questions ये long type के questions exam के point of view से important है आप लोगों के exam में ये पहले भी पूछा जा चुका है long type के question उभोकता संतुलन से क्या समझते हैं उभोकता संतुलन की मानेताओं और दसाओं को स्पष्ट किजिए सीमान तुप्योगीता हरासनियम क्या है इसके विशेस्ताओं एवं मानेताओं को बताईए सारा question भी वी आई question होगा आपके exam के point of view से उदासिंता वक्र किसे कहते हैं उदासिंता वक्र द्वारा उभोकता संतुलन को बताईए और उदासिंता वक्र द्वारा उभोकता संतुलन हम आप लोगों को बहुत अच्छे से detail में पढ़ा हैं सबसे last में यही question पढ़ा कि हम लोग chapter को end किये थे उदासिंता वक्र क्या है इसके विसेस्ताएं बताईए या मूल बिंदू की और उन नतोदर क्यों होता है यह भी बहुत important question है कि एक उदासिंता वक्र मूल बिंदू की और उन नतोदर क्यों होता है यानि कि convex क्यों होता है तो एक उदासिंता वक्र मूल बिंदू की और उन उन नतोदर हो जाता है इसके बाद एक वस्तू तथा दो वस्तू के संबंद में उभोकता संतुलन की ब्याख्या कीजिए ये भी हम बहुत डिटेल में पढ़ाएं थे इसके उपर साइट से इसके अलेन पढ़ाएं आतालिस मिनिat का विडियो आया था जिसमीं बहुत सारा डिटेल में चीजों को समझाये थे उसमें और आप पर एक सकते हैं बजट वक्र क्या है बजट वक्र कीमत रेखा जिसको बोलते हैं बजट वक्र यानि की कीमत रेखा क्या है बजट रेखा क्या है कीमत रेखा क्या अंतरगत कोई उभोकता संतुलन में कैसे आता है जो हम लोग लाश्ट लेक्चर में जिसको पड़े थे इतना कोस्टन इस चेप्टर से इंपोर्टेंट है और अगर आप इन सारे कोस्टन को कर लेते हों तो भाई बस बहुत है और बाकी इसके अलावे हम लेक्चर वीडियो तो इसके लिए बताए हैं वहां से कर लेना आपका सब चीज कवर हो जाएगा ठीक है चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक केर